इम्रान खान या पाकिस्तानी आर्मी आखिर कौन जीतेगा नमाज़कार दोस्तों 9th मेड 2023 पाकिस्तान के फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर इम्रान खान को अरेस्ट किया जाता है इसलामाबाद हाई कोट के अंदर से इसके कुछी घंटे बाद देश भर में लोग सडको पर उतर जाते हैं प्रोटेस्ट करने के लिए ये भारी प्रोटेस्ट कुछ जगाओं पर दंगों में बदल जाते हैं वाइलेंस होता है दो हजार से ज़्यादा लोगों को अरेस्ट किया जाता है इमरान खान सीधा उंगली उठाते हैं पाकिस्तान की आर्मी के उपर और इसलिए कुछ एतिहासिक दृश्य हमें देखने को मिलते हैं प्रोटेस्ट के दुरान पहली बार पाकिस्तान में कुछ आम लोग मिलिटरी ए खिलाफ ओपनली लड़ने लग जाते हैं कहा जा रहा है पाकिस्तान में इतनी इंस्टेबिलिटी शायद ही देखने को मिली है पिछले कई दशकों से इसे पाकिस्तान की बिगेस्ट क्राइसिस बताया जा रहा है 1971 के बाद से आई ये समझने की कोशिश करते हैं आज के इस वीडियो में दोस्तो पिछले साल एप्रिल 2022 की बाद है जब इमरान खान की सरकार गिरी थी जब वो नो कॉन्फिटेंस वोट हारे पारलेमेंट में तब से लेकर अब तक एक के बाद एक लीगल केसिस में इमरान खान उलजते रहे हैं कभी करप्शन का केस, कभी मर्डर तो कभी टेररिजम का केस उनके उपर और उनकी पॉलिटिकल पाटी पाकिस्तान तहरी के इंसाफ PTI के मेंबर्स के उपर करीब 140 क्राइम्स का एक्क्यूजिशन लगा है इन में से 34 केसिस ऐसे हैं जो इमरान खान के खुद के खिलाफ है यह हमें बदा चलता है कुछ डॉक्यूमेंट्स के जरीए जिन्हें एक्सेस किया था फॉरण पॉलिसी, अमेरिकन न्यूस पब्लिकेशन ने अब 9 में को जो अरेस्ट किया गया इमरान खान का वो specifically किया गया था corruption charges पर इन investigations को पाकिस्तान के NAB यानि National Accountability Bureau के द्वारा लीट किया जा रहा था तो क्या था यह corruption case exactly? यह case था Al-Qadir University Trust से related यह एक non-governmental welfare organization है जिसे set up किया गया था इमरान खान और उनकी तीसरी बीवी बुश्रा बीवी के द्वारा इस trust को बनाया गया था साल 2018 में जब इमरान खान प्रधान मंतरी की position पर बैठे थे as the prime minister भी उन्होंने इस trust को official events में काफी promote किया था यह trust एक university चलाता है जो spirituality और Islamic teachings से devoted है जून 2022 में आरोप लगाया गया था इमरान खान के उपर कि उन्होंने इस university को बनाने के लिए जिसकी वज़े से पाकिस्तान की सरकार को 239 million dollars का नुकसान हुआ यह करीब 7000 करोड पाकिस्तानी रुपीज होता है और 2000 करोड इंडियन रुपीज एक quid pro को arrangement थी कि मैं favor करता हूं तुमारे लिए तुम favor करो मेरे लिए वही आरोब जो बहुत सारे और political corporate nexus इस पर लगाए जाते हैं अब 9 में को इमरान खान इसलामबाद high court गए थे किसी और case में hearing attend करने और तब NAB ने उन्हें arrest किया paramilitary forces का इस्तिमाल करके इस arrest के द्रिशे काफी खौफनाग थे देख सकते हैं आप screen पर किस तरीके से इमरान खान को ले जाया जा रहा है और कितने officers ने उन्हें घेर रखा है एने बी का कहना था कि उनको arrest करना जरूरी हो गया क्योंकि notices देने के बावजूत इमरान खान उनके सामने appear नहीं हो रहे थे एने बी के former prosecutor इमरान शाफिक का यहाँ पर कहना है कि हाला कि एने बी के पास authority है किसी को arrest करने कि अगर कोई repeated absence दिखाता है लेकिन इमरान खान के खिलाफ जो case है वो काफी कमजोर है revised amendment जो करी गई है उसके according एने भी को पहले अपनी inquiry complete करनी होती है accused के साथ report पहले share करनी होती है अब इसके लावब एक दूसरा case है जिसमें इमरान खान बड़े बुरी तरीके से फसे हैं October 2022 में पाकिस्तान के एक court ने ruling दी कि इमरान खान अगले 5 साल तक कोई political office hold नहीं कर सकते elections नहीं लड़ सकते ये हुआ था तोशा खाना case में पाकिस्तान में तोशा खाना basically gifts की एक treasury है तोफो की treasury अगर gift की कीमत एक certain value से कम होती है तो receiver इन gifts को अपने पास रख सकता है लेकिन जो महेंगे gift होते हैं उन्हें तोशा खाना भेजना पड़ता है इस case में बड़ा आरोप ये था कि इमरान खान को कई बड़े बड़े तोफे दिये गए महेंगे तोफे दिये गए उन gifts को लेकर इमरान खान ने officials को mislead किया और उन्हें जाकर market में बहुत ही महेंगे महें दाम पर बेचा इस case में उन्हें बाद में जाकर respite मिला जब court ने कहा कि नहीं अभी भी इन्हें allowed होगा elections contest करना लेकिन आल कादीर case में जब इन्हें arrest किया गया उसके बाद इस तोशा खाना case में भी उन्हें कहा गया कि 8 दिन के लिए custody में रखा जाएगा तो इसी के कारण इमरान खान के supporters सडको पर आगए और पूरे पाकिस्तान में भारी protest देखने को मिले कई बड़े interesting videos सामने आए जैसे कि एक video जहां पर एक एकलोती लड़की military के headquarters के gates को हिलाने लग रही है रावल पिंडी में लाहोर में इमरान खान के घर के बाहर कई protesters आ गए road blocks होई, tires को जलाया गया, police ने water cannons का इस्तिमाल किया और कई cases में tear gas भी इस्तिमाल करी गई पाकिस्तान के जो current prime minister है शहबाज शरीफ उन्होंने warn किया कि violent protests को tolerate नहीं किया जाएगा कई इमरान खान के supporters ने गाडियों पर भी आग लगाई और current prime minister के घर पर petrol bombs भी फैके गए पाकिस्तान की army ने statement दिया कि इन protests के दिन को एक dark chapter की तरहे याद किया जाएगा पाकिस्तान के इतिहास में international reactions की बात करें तो UK के प्रधानमंतिरी रिशी सुनक ने इसे पाकिस्तान का internal matter बताया लेकिन दूसरी तरफ जो opposition leader है UK में Jeremy Corbyn उन्होंने condemn किया है इमरान खान की arrest को America और Canada जैसे देशोंने कोई side नहीं लिया यहाँ पर बलकि travel advisories बस issue करी है अपने citizens को कि पाकिस्तान जाना safe नहीं है एक famous human rights की international organization Amnesty International ने बड़े strongly condemn किया है पाकिस्तान में जो हो रहा है especially जो internet को block किया गया कई social media websites की access को cut off किया गया और पूरे देश भर में internet पर पाबंदी लगाईगी जिसकी वज़े से बहुत से आम लोगों को नुकसान सहना पड़ा अब बात यह है दोस्तो यह political crisis एकलौती crisis नहीं है जो पाकिस्तान face कर रहा है बलकि economic crisis भी भयंकर तरीके से पाकिस्तान में देखने को मिल रही है currently record high inflation है 30% तक inflation पहुँच रही है इतनी महेंगाई है कि जल्द ही expect किया जा रहा है international monetary fund को bailout करना पड़ेगा पाकिस्तान को तीसरी problem कई आतंखवादी हमले पाकिस्तान में देखने को मिल रहे हैं बलोचिस्तान में अभी एक हमला हुआ इससे पहले पाकिस्तान एरान के border पर हमला देखने को मिला January में पाकिस्तान के मस्जित में एक भयंकर धमाका हुआ है जिसमें 60 लोग मारे गए हालाद बहुत unstable है लेकिन यहाँ पर चीजों को थोड़ा गहराई से समझते हैं जो political खेल खेला जा रहा है इमरान खान और पाकिस्तान की आर्मी के बीच में November 2022 में इमरान खान के उपर एक assassination attempt भी किया गया था वो एक protest मार्च कर रहे थे कि किसी ने गोली चला दी उनके पैर पर इमरान खान ने सीधा उंगली उठाई पाकिस्तान की military पर कहा कि उन्हें मारने की कुशिश करी जा रही है पाकिस्तानी आर्मी के द्वारा उनका कहना है ISI के मेजर जेनरल फैजल नसीर कंस्पायर कर रहे है प्रधान मंत्री शरीफ और इंटिरियर मिनिस्टर राना सनाउला के साथ उन्हें मारने के लिए सेवंथ माई को इमरान खान ने फैजल नसीर को डिर्टी हैरी करके पुकारा और पाकिस्तान की आर्मी का एक media wing है ISPR नाम से इस आदमी ने दो तफा मुझे कतल करने की कोशिश की और जब भी investigation होगी मैं ये साबित करूँगा कि ये वो आदमी था और इसके साथ एक पूरा टोला है यहाँ एक interesting चीज़ नोट करने वाली है साल 2018 में जब इमरान खान elections जीते थे और प्राइम मिनिस्टर बने थे कई लोगों का मानना था कि वो actually में पाकिस्तानी आर्मी और military establishment के support के साथ बने थे मैंने आको कई पहले वीडियो में बताया है कि पाकिस्तान में जो आर्मी है वो बहुत ज़्यादा powerful है कई दशकों तक तो पाकिस्तान की आर्मी ने direct rule किया था पाकिस्तान की उपर military dictatorship देखने को मिली थी लेकिन जब जब democracy अपनाई गई बागी politicians power में आये तब भी कहा जाता है कि पाकिस्तान आर्मी का एक indirect control रहता था सरकार पर पाकिस्तान की आर्मी सिर्फ देश की politics पर ही एक heavy control नहीं जमाती बलकि उनका हाथ business की field में भी बहुत है कहा जाता है कि पाकिस्तान की military 2018 के समय में एक नई चेहरे की तलाश में थी और उन्हें ये नया चेहरा मिला इमरान खान के firm में यही कारण है कि पहले कुछ सालों में इमरान खान ने कई pro-military policies भी pass करी कई military generals को सरकार के important parts दिये गए control करने के लिए media पर एक tight control था इमरान खान के जो opponents थे उन पर एक heavy crackdown देखने को मिला और कई opposition leaders को jail में भी बंद किया गया लेकिन time के साथ साथ कहा जाता है कि इमरान खान ने अपनी favorable position खो दी military के सामने जब वो no confidence vote हारे पिछले साथ तब से ही इमरान खान military के openly against रहे और जब recent assassination attempt उन पर हुआ तब से तो directly उंगली उठाते हैं पाकिस्तान की आर्मी पर कहते हैं कि यही उन्हें मरवाने की कोशिश कर रहे असल में बात किया है कि ऐसा माना जाता है पाकिस्तान की आर्मी को ऐसा बिल्कुल पसंद नहीं आता जब कोई भी political leader इतना popular बन जाए कि वो military establishment को overshadow करने लगे जब जब पाकिस्तान के former prime ministers ने stand लेने की कोशिश करी पाकिस्तान की आर्मी के खिलाफ उनके लिए नतीजा बहुत बुरा रहा है जुल्फिकार अली भुटो इन्हें फासी पर चढ़ाये गया साल 1979 में पाकिस्तान की military dictatorship के दुआरा एक controversial trial कराने के बाद इनकी बेटी बेनेजीर भुटो एक और military dictatorship ने इन्हें house arrest पर डाले रखा और house arrest खतम होने के कुछ हफतो बाद इन्हें assassinate कर दिया गया नवाज शरीफ इमरान खान जब प्रधान मंत्री थे तो नवाज शरीफ जेल में बन थे इसके पीछे भी military का influence बताया जाता है पाकिस्तान में military dictatorship की इतनी लंबी history रही है कि साल 1970 में पहली बार था कि पाकिस्तान में general elections देखने को मिली इसे आप compare कीजिए इंडिया से दोनों देशों को same year में आजादी मिली थी लेकिन इंडिया की पहली general election 1951 में ही हो गई थी पाकिस्तान में almost 20 साल ज्यादा लगे elections conduct करवाने में तो इस हिसाब से देखा जाये तो इंडिया का इतिहास काफी सुनहरा रहा है इस मामले में हमें peaceful transfer of power देखने को मिला एक के बाद एक आये prime ministers में यहाँ अगर आपको इंडिया के prime ministers के बारे में और जानना है तो कुकू FM पर यह वाली audiobook में आपको suggest करूंगा भारत के प्रधान मंत्री देश, दशा और दिशा प्रधान मंत्री नहरू से लेकर प्रधान मंत्री मोधी तक की कहानी कुकू FM को नहीं जानते एक बड़िया audio learning का platform जहाँ पर धेल सारी ऐसी audiobooks आपको सुनने को मिलेंगे यहाँ आप coupon code इस्तिवाल कीजिए धुरुफ 30-30% आफ पाने के लिए कुकू FM के पहले महिने के subscription पर यानी 99 रुपीज की जेगे सिर्फ 69 रुपीज कोस्ट पड़ेगी आपको लिंक इसका नीचे description में मिल जाएगा जाकर try out करके देख सकते हैं कि यहाँ कुकू FM का धन्यवाद इस वीडियो को sponsor करने के लिए भी और अब topic पर वापस आते हैं इमरान खान की military के साथ problems कह सकते हो आप शुरू हुई साल 2019 में ISI के chief थे General Asim Munir कहा जाता है यह corruption allegations investigate कर रहे थे इमरान खान के खिलाफ और इमरान खान ने इनका tenure काट दिया एक नया ISI का chief appoint किया गया लेकिन हुआ क्या कि November 2022 में पाकिस्तान की आर्मी ने General Asim Munir को आर्मी का chief of staff बना दिया यानि आर्मी का head बना दिया आज के दिन पाकिस्तान की establishment इमरान खान के पीछे पड़ी है बुरी तरीके से कोशिश करी जा रही है इमरान खान को दबाने की अरेस्ट करने की और शायद उन्हें मारने की भी लेकिन ये कहना गलत नहीं होगा कि इमरान खान जब खुद प्रधान मंतरी की position पर बैठे थे उनके बास मौका था system बदलने का उनके बास मौका था पाकिस्तान की military की influence को कम करने का एक नई healthy democracy set up करने की कोशिश करने का लेकिन उन्होंने ऐसा नहीं किया अब सवाल ये उठता है कि आगे क्या होगा क्या पाकिस्तान की military establishment बाकियों की तरह इमरान खान को भी दबा कर खतम कर देगी या फिर इमरान खान प्रोटेस और अपने supporters के बल पर successful होंगे पाकिस्तान की army की power खतम करने में अगर हम इतिहास को देखें तो ऐसे cases में पाकिस्तान में हमेशा एक military coup देखने को मिला है military बोलती है कि बहुत हुआ ये democracy का नाटक अब चीजों को control में लाना है तो मुझे dictator बनना पड़ेगा अभी तक चार military coups पाकिस्तान में देखे जा चुके हैं 1953, 1958, 1977, 1999 इसके लावा तीन unsuccessful coups के attempts रहे हैं 1951, 1980 और 1995 2008 सबसे recent साल था जब पाकिस्तान military dictatorship के अंडर था और तब से लेकर अब तक thankfully democracy बनी रही है आज जो protest हो रहे हैं पाकिस्तान में इसमें ये चीज भी deny नहीं करी जा सकती कि ये पहली बार है कि आम जनता में इतना गुसा देखने को मिला है पाकिस्तान की military के खिलाफ और इमरान खान की जबर्दस popularity एक और कारण बताय जाता है कि military की ताकत अब शायद उतनी strong ना हो जितनी पहले थी इमरान खान के political career के इलावा उनकी popularity के पीछे एक और बड़ा कारण है जब वो cricket player थे उन्होंने पाकिस्तान को वर्ल्ड कप जीता है था सिरफ एक ही बारी पाकिस्तान आज तक वर्ल्ड कप जीता है cricket में और वो तब था जब इमरान खान क्रिकेटर थे इसलिए कहा जाता है कि अगर अब military को attempt किया गया पाकिस्तान की military के दुआरा तो जनता की तरफ से जो response होगा वो और भी ज्यादा strong हो सकता है दूसरी तरफ अगर military को नहीं किया गया और elections करवाई जाती है तो कई experts का मानना है कि obviously Imran Khan इन elections को जीतेंगे और ऐसा होगा तो elections जीतने के बाद वो क्या करते है यह चीज भी बड़ी दिल्चस्प होगी देखने लेकिन अगर वो elections नहीं जीतते या फिर elections में कुछ छेड़ चाड़ करी जाती है या military को करने की कुशिश करी जाती है तो पाकिस्तान की stability के लिए ये बिल्कुल भी अच्छा नहीं होगा आने वाले दिनों में कई लोगों ने already early elections की demand करनी शुरू कर दी है अभी के लिए elections प्लान करी गई है अक्टूबर 2023 में होंगी अभी के arrest की बात करी जाये तो इमरान खान को finally राहत मिली पाकिस्तान के सुप्रीम कोट से सुप्रीम कोट ने इनके arrest को illegal ठहराया और इसकी वज़े से 12 माई को इन्हें बेल पर रिहा कर दिया गया इसकी वज़े से अभी के लिए protests काफी हद तक कम हो गए हैं और जशन में बदल गए हैं लोग सडकों पर celebrate कर रहे हैं और अब देखना होगा कि आगे क्या होता है वीडियो पसंदाया तो यहां क्लिक करके 1971 वर वाला वीडियो देख सकते हैं जिसमें मैंने पाकिस्तान और बांगलादेश का इतिहास डीटेल में समझाया है एक्जैक्ली क्या कारण था कि पाकिस्तान में मिलिटरी इतनी पारफुल बन पाई और क्या कारण की पाकिस्तान का बठवारा हुआ और बांगलादेश का जन्म हुआ इस वीडियो में सब समझ सकते हैं बहुत बहुत धन्यवाद